प्यारे बच्चों नमस्कार, आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा छः विषय हिंदी उड़ान के अंदर पाठ दो बचपन संस्मरण करने वाले हैं। तो जो बच्चे चैनल पर नए हैं या जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें और अपने साथियों को शेयर जरूर कर दें। तो शुरू करते हैं आज की क्लास गतिविधि एक। गतिविधि एक में क्या है, नीचे दिए गए शब्दों को उचित मात्रा वाले खानों में रखिए। फ्रॉक, हल्के, बारीक, गोल, लेमन, वोकर, पहनी, कोट दिया हुआ है। तो यहाँ पर ऊपर है ए की मात्रा, ए की मात्रा किस किस में लगी हुई है आपको छांटना है। तो यहाँ पर हल्के में लगी हुई है और लेमन में लगी हुई है। तो यहाँ पर हल्के तो लिखा हुआ था, यहाँ पर लेमन मैंने लिख दिया हुआ है। तो इस कपड़े को हमें यहाँ से काट लेना है। क्या लिखना है, हल्के और लेमन जो ऊपर दिए गए हैं। इसके बाद में क्या है प्यारे बच्चों, देखो ओ की मात्रा, ओ की मात्रा यहाँ पर छांटनी है। तो ओ की मात्रा किसमें है, गोल में है और कोट में है, जो यहाँ मैंने काट दिए हैं। देखो ओ की मात्रा वाले, ठीक है। आगे बड़ी ई की मात्रा वाले छांटने हैं। तो बड़ी ई की मात्रा वाले यहाँ पर एक तो बारीक दिया हुआ है और एक पहनी दिया हुआ है, तो मैंने यहाँ पर दोनों लिख दिए हैं। इसके बाद में ओ की मात्रा, ओ की मात्रा फिर है, तो यहाँ पर इस तरीके से क्या है, वो कर दिया हुआ है और फ्रॉक दिया हुआ है, यहाँ पर मैंने लिख दिए हैं। यानी मात्राओं के आधार से आपको क्या करने थे, इन शब्दों को छांट करके इस सारणी के अंदर भरना था। आगे है गतिविधि दो। गतिविधि दो में क्या है, नीचे दिए गए वर्णों की सहायता से शब्द ग्रिड पूरा करें। तो यहाँ पर प्यारे बच्चों खालिस्तान था, तो इधर से अगर हम बनाए तो नदी बन जाता है, दी भर दिया मैंने इसमें यहाँ पर, और किसमें से भरा है, नीचे यहाँ दिया हुआ इसमें से भरना है। अगर ऊपर से नीचे बनाए तो दीप बन जाता है, इधर से इधर जाए तो नदी बन जाता है। इसी प्रकार से इसमें क्या, इधर से इधर जाए मोती बन जाता है और मोम बन जाता है, सार्थक शब्द बनते हैं ना। इसके बाद में यहाँ दाने भर दिया और इधर नेता बन जाता है, यहाँ छोटी और ऊपर से नीचे छोरा। तो यहाँ इन शब्दों से छांट करके हमने इस ग्रिड को पूरा कर दिया है। आगे है गतिविधि तीन। गतिविधि तीन में क्या, नीचे दिए गए शब्दों को ध्यान से पढ़िए, समझिए और उनके सामने पुनः लिखिए। तो चॉकलेट, चॉकलेट, चॉकलेट आपको बोलना है और लिखते जाना है। Castor, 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 duty, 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 gramophone, gramophone, gramophone. तो यहाँ हम लिख सकते हैं। आगे है गतिविधि चार। गतिविधि चार में क्या है, फ्रॉक, निक्कर, वाक्का, सकर्ट, ट्यूनिक आदि पहने जाने वाले कुछ कपड़ों के नाम है। आप अपने आसपास लोगों को किस ढंग के कपड़े पहनते हुए देखते हैं कि पांच कपड़ों के नाम लिखने हैं। तो आपने पैंट देखी होगी, साड़ी पहने हुए देखा होगा, शर्ट पहने हुए देखी होगी, धोती देखी होगी, सलवार सूट पहने हुए देखा होगा।
आगे है गतिविधि पाँच। तो छूटे हुए शब्दों की सहायता से कहानी को पूरा करें। तो मेरा नाम रीना है, मुझे जानवरों से बहुत लगाव है, मेरे पास एक पिल्ला है, उसका नाम शेरू है, वह बहुत नटखट है। एक दिन उसने एक बिल्ली देखी, वह उसके पीछे भागने लगा, लेकिन बिल्ली उसकी पकड़ में नहीं आई। तो इस कहानी को मैंने यहाँ पर पूरा कर दिया है कुछ शब्दों की सहायता से। आगे है गतिविधि छः। शब्दों को सही क्रम में लगाकर सार्थक वाक्य बनाएँ। हूँ तुमसे बड़ी मैं, तो इससे सार्थक वाक्य बनाना, तो मैंने यहाँ पर बनाया हुआ देखो, मैं तुमसे बड़ी हूँ, मुझे कहते सभी जीजी हैं, तो मुझे सभी जीजी कहते हैं, तो सार्थक वाक्य बना दिया। घर हमारा के दुकान था पास, तो इसको भी आगे पीछे लिखा हुआ है, तो सही तरीके से हमने इसका सार्थक शब्द बनाया। तो सार्थक वाक्य है हमारा घर दुकान के पास था, तो इसका भी मैंने यहाँ पर बना दिया। तो क्या बनेगा, जाखू का पहाड़ पहाड़ सामने था। आगे है गतिविधि सात। गतिविधि सात में क्या है, अनुस्वार और अनुनासिक वर्ण वाले शब्द पहचान कर उचित स्थान पर लिखने हैं। तो अनुस्वार वाले यहाँ पर मैंने लिख दिए दिनों, बिरंगे, टंकी, और अनुस्वार वाले लहंगे, चाँद, रेस्तरा। ठीक है, तो यहाँ मैंने छांट करके लिख दिए हैं, तो आप भी इस तरीके से लिख लेना। आगे है गतिविधि आठ। नीचे लिखी अखबार, नीचे लिखी गई अखबार की खबर को ध्यान से पढ़िए और दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। दैनिक भास्कर पानीपत 21 फरवरी 2022, रोहतक में विभिन्न स्थानों पर मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय भाषा दिवस। तो यहाँ पर आगे क्या है देखो, रोहतक हरीश, आज रोहतक के विभिन्न स्थानों पर अंतर्राष्ट्रीय भाषा दिवस मनाया गया। इस अवसर पर हर वर्ष मातृभाषा को बढ़ावा देने के लिए 21 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय भाषा दिवस मनाया जाता है। आज दुनिया के 200 से भी अधिक विश्वविद्यालयों में हिंदी शिक्षण की व्यवस्था है। 130 से अधिक देशों में हिंदी भाषी व हिंदी प्रेमी मौजूद हैं। तो समाचार किस तारीख को छपा? तो प्यारे बच्चों ऊपर तारीख लिखी हुई है 21 फरवरी 2022 को। अंतर्राष्ट्रीय भाषा दिवस कब मनाया, मना, हाँ, कहाँ मनाया गया? तो कहाँ मनाया गया प्यारे बच्चों? रोहतक के अंदर, ये लिखा हुआ देखो। यह समाचार पत्र किस पत्रकार द्वारा लिखा गया? तो यहाँ पर देखो इसका नाम दिया गया हरीश। आगे है, यह समाचार किस अखबार में छपा है? तो दैनिक भास्कर लिखा हुआ है प्यारे बच्चों ऊपर, तो यहाँ क्या लिखोगे? दैनिक भास्कर। आगे है गतिविधि नौ। गतिविधि नौ में क्या है? दिए गए वाक्यों को ध्यान से पढ़कर बताइए कि इस किस काल से संबंधित है। जैसे मैं तुम्हें अपने बचपन की ओर ले जाऊँगी, तो ये भविष्य काल है। तो प्यारे बच्चों अगर मैं ये कहूँ हम दो साल पहले शिमला गए थे, तो वो क्या है? भूतकाल, पीछे की बात हो रही है। जैसे हम आज दिल्ली जा रहे हैं तो वो वर्तमान हो गया। जैसे हम कल दिल्ली जाएँगे तो वो क्या हो गया? भविष्य हो गया। यानी पीछे की घटना भूतकाल, और अब जो चल रही है वो वर्तमान, और आगे जो आएगी वो क्या होगी? भविष्य। तो मैं मैं पिछली सदी में पैदा हुई थी, तो ये कैसा है? भूतकाल है। बचपन के दिन मुझे अब याद है, बचपन के दिन मुझे अब तक याद है, तो ये कौन सा है? वर्तमान काल है। मैं घोड़े की सवारी करूंगी, करूंगी आगे आने वाले समय में, तो भविष्य काल है। मुझे चॉकलेट खाना अच्छा लगता है, तो ये कौन सा काल है? वर्तमान काल है। जो चल रहा है उसकी बात कर रही है, मुझे अच्छा लगता है, तो ये वर्तमान काल की बात हो रही है। तो प्यारे बच्चों, आज की क्लास में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।